क्या आपका भी कोई दुश्मन है? क्या आपका दुश्मन आपको बिना बात परेशान करता है, आपके साथ लड़ाई झगड़ा करता है, आपको बात बात पर ताने मारता रहता है? क्या आप चाहते हैं कि आपका दुश्मन आपके काबू में हो? क्या आप इसके लिए कुछ उपाय टोटके करना चाहते हैं? तो दोस्तों, आज की हमारी यह वीडियो आपके लिए है, जिसमें आज हम आपको बताएंगे दुश्मन को अपने काबू में करने के उपाय टोटके तरीके। लेकिन इससे पहले आप हमारा YouTube channel Totke Mantra subscribe करें। दोस्तों, हमारे इस चैनल में आपको हर रोज़ नए नए तरह के टोटके उपाय देखने को मिलते रहते हैं, जिसके ज़रिए आप अपनी लाइफ में आने वाली किसी भी प्रॉब्लम को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। जैसे कि आज की हमारी वीडियो है दुश्मन को अपने वश में करने के उपाय टोटके। दुश्मन से है परेशान होने पर आज ही लोग अपनाते हैं ये अचूक टोटके उपाय। तो दोस्तों, आप भी इन उपायों का इस्तेमाल कर सकते हैं अपने दुश्मन को अपने कंट्रोल में करने के लिए। दोस्तों, दुश्मन को वश में करने के लिए आप हनुमान जी के मंदिर में हर शनिवार या मंगलवार जा सकते हैं और मंदिर में सुंदरकांड का पाठ कर सकते हैं और हनुमान जी को प्रसाद के रूप में चढ़ाने के लिए गुड़ एवं कच्चे चने का भोग लगा सकते हैं, जिसको पाठ समाप्त होने के बाद आप गरीब दीन दुखियारों में बांट सकते हैं। दोस्तों, ऐसा करने से दुश्मन आपके कंट्रोल में होता चला जाए। दुश्मन को वश में करने के लिए शनिवार के दिन उड़द की दाल के अठतीस दाने और चावल के चालीस दाने लेकर एक गड्ढे में दबा दीजिए और उसके ऊपर एक नींबू निचोड़ दीजिए। और ध्यान रहे, जब नींबू निचोड़ने हो तो उस पर अपने दुश्मन का नाम लिख दो। दोस्तों, ऐसा करने से भी आपका दुश्मन आपके कंट्रोल में हो जाएगा। दोस्तों, दुश्मन को कंट्रोल में करने के लिए आप एक कागज़ पे अपने दुश्मन का नाम लिखिए और कागज़ को जला दीजिए और उसमें दो लौंग डाल दीजिए। दोस्तों, राख ठंडी होने के बाद एक नींबू पर उस राख को लगा दीजिए और इसे कील से बंद कर देना है। दोस्तों, चौबीस घंटे से अपने पास रखें और दूसरे दिन इसे पेड़ के नीचे गाड़ दें। दोस्तों, ऐसा करने से भी आपका दुश्मन आपके कंट्रोल में हो जाएगा। दुश्मन को वश में करने के लिए शनिवार की रात को सात लौंग अपने दाहिने हाथ में लेकर मुट्ठी बंद कर दीजिए और इक्कीस बार दुश्मन का नाम लीजिए और सुबह आग में जला दीजिए। यह उपाय आपको सात शनिवार तक करना होगा। दोस्तों, ऐसा करने से दुश्मन आपके कंट्रोल में हो जाएगा और आपको परेशान करना बंद कर देगा। दोस्तों, दुश्मन को वश में करने के लिए एक मोर पंख लीजिए, इसमें हनुमान जी से सर पर लगा सिंदूर से मोर पंख पर दुश्मन का नाम लीजिए और इसे अपने पूजा स्थान पर रख दीजिए। सुबह बहते पानी में बहा दीजिए। दोस्तों, ऐसा करने से आपका दुश्मन आपके साथ लड़ाई झगड़े करना बंद कर देगा। दुश्मन को वश में करने के लिए राई, लहसुन, नमक, सूखे कांदे को जलाना है और इसे धुएं को अपने सर के ऊपर से घुमाना है। यह टोटका कामगार सिद्ध होगा। दोस्तों, ऐसा करने से भी आपका दुश्मन आपके कंट्रोल में हो जाएगा, आपसे लड़ाई झगड़ा बंद कर देगा और आपको परेशान भी नहीं करेगा। दोस्तों, अगर आप ये टोटके उपाय कर लेते हैं तो अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आए तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल Totke Mantra को सब्सक्राइब करें।